अब देखिए गला मैंने पूरा बुन लिया है तो अब मैं इसको बंद कर रही हूँ। तो दो बुनेंगे पहले, दो पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे में से निकाल देंगे। हम 10 नंबर की सिलाई से फंदा बुनेंगे ताकि गला लटके नहीं, ठीक है, उसकी एक शेप अच्छी आए, टाइट नहीं हो बहुत ज़्यादा। और जो हम बुनेंगे वो एक सीधा और एक उल्टा फंदा ही बुनेंगे। पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे में से निकाल देंगे। बंद करने के लिए आप सीधी सिलाई से नहीं बुनेंगे। जो हमने बॉर्डर बनाया है, चाहे एक सीधे एक उल्टे फंदे का, जिस भी स्टाइल का हम बॉर्डर बनाएँगे उसी स्टाइल में हम इसको बंद करेंगे। इससे जो गले की कुंगरी आती है वो बहुत अच्छी आती है। अब जो ये बीच वाला फंदा है उसको भी हम देखिए इसी तरह से पहले बीच वाले फंदे को उतार लेंगे, फिर जो इस सिलाई का फंदा है उसके अंदर डाल के तीनों को इकट्ठा बुनेंगे। देखिए तीन फंदों को इकट्ठा करके हम इस तरह से बुनेंगे। अब जो पीछे वाला फंदा है उसको उसके ऊपर से निकाल देंगे। ये थोड़ा टाइट हो जाता है, इसके ऊपर से निकाल देंगे। ये देखिए कितनी सही आ गई है। अब फिर उल्टा फंदा बुन लेंगे। अब फिर ये जो बीच वाला कुंगरी थी उसको निकाल देंगे। इस तरह मैं अपना सारा एक एक फंदे करके बंद करूंगी। ये देखिए इस तरह से आ रहा है। ये देखिए बिल्कुल सफाई से आया है। अब मैं पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे के ऊपर से निकाल दूंगी। एक फंदा एक उल्टा और एक फंदा सीधा ही बुन रही हूँ। ये देखिए गला मेरा इस तरह से आ गया है, इस तरह की शेप आ गई है। अब मैं इसके बनाऊंगी मुड्डी। गला देखिए, अब मेरे को मुड्डे के फंदे उठाने हैं। मुड्डे के फंदे भी मैं बिल्कुल उसी तरह से हर एक सिलाई के अंदर सीधा एक फंदा उठाऊंगी। ये देखिए हर एक सिलाई के अंदर मैं एक फंदा उठाऊंगी। अब मुड्डे के अंदर भी हम 55 फंदे उठाएंगे। जितने फंदे हम गले के उठाते हैं उतने ही मुड्डे के एक तरफ से उठाते हैं, मतलब एक पेज में से। तो आगे से 55 फंदे और पीछे से 55 फंदे, टोटल मैं 110 फंदे मुड्डे के उठाऊंगी। देखिए हर सिलाई में से एक फंदा इस तरह से डाल के इस तरह से निकाला। अगर आपका गला बनने की एक बार प्रैक्टिस हो जाती है तो मुड्डे में कोई परेशानी नहीं आती है, क्योंकि ये सीधी सिलाई से बन रहा है, उसमें वी शेप होता है, तीन चार सिलाइयाँ लगती हैं तो वो थोड़ा सा मुश्किल करता है, ये बहुत आराम से बन जाता है। मुड्डा जो मैं बना रही हूँ ग्यारह नंबर की सिलाई से बना रही हूँ, बट जब मैं इसको बंद करूंगी तो वो दस नंबर की सिलाई से ही बंद करूंगी। अब इसी तरह से एक एक करेंगे और ये सारे फंदे 110 फंदे उठाने के बाद उसी तरह हम गिनेंगे। अगर फंदे कम होते हैं उठाने के बाद तो जैसे हमने गले में बढ़ाए थे बीच बीच में वैसे ही हम बढ़ाएंगे और उसके बाद एक सीधा और एक उल्टा करके आठ लाइनें ही बुनेंगे। अब देखिए मैंने बुन लिया है। अब ये मैं बंद कर रही हूँ। ये दो फंदे बुने मैंने, पीछे वाले फंदे को आगे वाले फंदे में से निकाल दिया, फिर दो बुने, फिर पीछे वाले और आगे वाले फंदे को निकाल दिया। बंद करते हुए वही मैं बॉर्डर वाला Pattern ही रखूंगी, एक फंदा सीधा बुनूंगी, एक फंदा उल्टा बुनूंगी। ये देखिए बुनने के बाद मेरा इस तरह का आ जाएगा। ये देखिए ये हो गया मेरा मुड्डा। अब मैं इसको सी रही हूँ कॉर्नर से, तो जो धागे मैंने छोड़ रखे हैं उन्हीं धागों को सुई के अंदर लेकर मैं इसको साइड से सिल रही हूँ। ये देखिए, शुरुआत में जो कॉर्नर होती है उसमें से मैं धागे को घुमा रही हूँ ताकि वो एक सफाई आए और टाइटनेस आए। अब उसके बाद मैं दोनों पेचों को बराबर करके इस तरह से अब ये छोटे-छोटे टांके लेके इस तरह से इसको सी दूंगी। देखिए दोनों को बराबर पकड़ के ऊपर की तरफ बिल्कुल कॉर्नर से दोनों धागों को इस तरह से खींच के इसको बराबर कर दूंगी। इस तरह से दोनों को बराबर कर दूंगी। ये देखिए बिल्कुल कॉर्नर कॉर्नर पे रख के इस तरह से दोनों को बराबर कर दूंगी। इस तरह से बराबर कर दूंगी। दोनों को बराबर करके मैं इस तरह से इसकी सिलाई कर दूंगी। इस तरह करके मैं दोनों तरफ से पूरा सी लूंगी। ये देखिए तैयार होने के बाद मेरा sweater इस तरह का लगेगा। ये मुड्डे आ गए, ये गला आ गया। देखिए बीच की लाइन आ गई, ये हमारे मुड्डे। सिलाइयाँ हमने आठ आठ ही करी हैं। अब देखिए गले की फिटिंग ठीक आई है बिल्कुल, ये लटकेगा नहीं। अगर इससे छोटा होगा तो गले में नहीं आएगा और बड़ा होगा तो अंदर नहीं जाएगा।
देखिए फिर मैं आपको बता रही हूँ, यहाँ पे हमने रखे थे सैंतीस सैंतीस फंदे, जब हमारे सैंतीस और बीच का एक फंदा हमने पिन में रखा था, ठीक है। उसके बाद हमने तीन दो और एक फंदे की घटाई की थी तीन लाइन के अंदर, वहीं से हमने अपना गला घटाना शुरू कर दिया था, ठीक है। तो हमने एक एक फंदा हर सिलाई के अंदर घटाया था और यहाँ से तीन दो एक की घटाई के बाद अब हमने ये सीधा करा है। जब मेरे उन्नीस फंदे हो गए थे तो उसके बाद मैंने एक सिलाई के अंदर नहीं घटाया, फिर अगली सिलाई में एक घटाया, फिर एक में नहीं घटाया, फिर अगली में एक घटाया, इस तरह करके की थी सिलाई जब तक मेरे चौदह फंदे हो गए थे। तो मुड्डे पे मैंने चौदह फंदे रखे थे, ठीक है। अब इसके बाद ये देखिए पीछे के गले में मुझे चाहिए तीस फंदे, आगे एक तरफ चाहिए पचपन फंदे, मुड्डे में एक तरफ के पेच में चाहिए पचपन फंदे, टोटल मुड्डे में मुझे एक सौ दस फंदे चाहिए। देखिए जो हमारा गला है इसमें पचपन फंदे यहाँ, पचपन यहाँ चाहिए, मुड्डे में एक तरफ पचपन चाहिए। जो पीछे का मुड्डा होगा उसमें भी पचपन फंदे आएंगे और गले में मुझे चाहिए तीस। अगर सिलाई में हमार, हम हर सिलाई में एक एक फंदा उठाते हैं, अगर फंदे पचपन से ज्यादा होंगे तो हम घटाते हैं और अगर कम होंगे तो हम बढ़ाते हैं। करने हमें पूरे इतने ही हैं। अगर हम अपने फंदे ज्यादा रखेंगे तो हमारा गला लटका हुआ रखेगा और अगर, अगर हम फंदे कम रखेंगे तो हमारा गला टाइट आएगा, जिससे वो गले में फंसेगा ही नहीं।
I hope आपको ये अच्छा लगेगा। पीछे की तरफ से इस तरह से दिखेगा।
I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। इससे रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी कमेंट्स या सजेशन है तो प्लीज़ मुझे लिखिएगा। Thank you for watching.